नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का desipanchayat पर। 5 दिसंबर को राजस्थान की राजधानी जयपुर में हुई श्री राष्ट्रीय राजपूत karni sena के अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi की हत्या के बाद से बवाल मचा हुआ है। गोगामेड़ी की हत्या की वजह से राजस्थान के साथ साथ देश के कई अन्य राज्यों में प्रदर्शन जारी है, जिनमें उत्तर प्रदेश भी शामिल है। बता दें कि गोगामेड़ी की हत्या की वजह से शाहजहांपुर, वाराणसी, अमेठी, बस्ती समेत अन्य जिलों से प्रदर्शन की खबरें सामने आई है। वहीं आपको बता दूं कि बिहार के भी अलग-अलग क्षेत्रों से भी ऐसी खबरें सामने आई है। ऐसे में चर्चा जब गोगामेड़ी की हो रही है तब आप उनकी निजी जीवन से जुड़े कुछ अनसुने किस्से को भी जान लीजिए। गोगामेड़ी का ताल्लुक हनुमानगढ़ जिले की भादरा से है। ऐसा कहा जाता है कि गोगामेड़ी ने अपनी छवि सुधारने के लिए राजनीति में सक्रिय रहने की कोशिश की थी। उन्होंने भादरा विधानसभा सीट से साल 2013 में बहुजन समाज पार्टी की टिकट पर विधानसभा चुनाव लड़ा था। इसमें वह करीब चौंतीस हजार वोटों के साथ तीसरे स्थान पर रहे थे। वहीं गोगामेड़ी से जुड़ी जानकारी एक नई सामने आई है कि सुखदेव गोगामेड़ी की तीन पत्नियां हैं, मगर तीसरी पत्नी के बारे में किसी के पास कोई जानकारी नहीं है। वहीं सूत्रों के अनुसार तीसरी कथित पत्नी जयपुर में ही गोगामेड़ी के साथ रिलेशनशिप में रहती थी। सुखदेव सिंह की पहली पत्नी पुलिस विभाग में थी, बाद में उनका तलाक हो गया। आपको बता दूं, सुखदेव की पहली पत्नी का नाम शकुंतला है। वहीं दूसरी पत्नी का नाम sheelashekhawat है, जो भादरा में सुखदेव के साथ रहती थी। उनकी दो बेटियां हैं। हाल ही में विधानसभा चुनाव में निर्दलीय नामांकन दाखिल किया था, लेकिन बाद में नामांकन वापस ले लिया। आपको मालूम हो कि गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़े रोहित गोदरा ने सोशल मीडिया पर वायरल एक पोस्ट में गोगामेड़ी की हत्या की जिम्मेदारी ली है। उसने कहा है कि गोगामेड़ी उसकी गैंग के दुश्मनों का समर्थन कर रहा था और उन्हें सशक्त कर रहा था। अब देखना होगा कि आगे की जांच में क्या कुछ निकलकर सामने आता है और जिस तरीके से सड़कों पे प्रदर्शन हो रहे हैं, लोगों की मांग है कि जल्द से जल्द उन्हें न्याय मिले, उन हत्या आरोपियों का एनकाउंटर हो। अब देखना होगा कि आगे की कार्रवाई में क्या कुछ निकलकर सामने आता है। फिलहाल इस जानकारी में इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों को देखने के लिए आप सब जुड़े रहे desipanchayat के साथ। धन्यवाद।